नमस्कार दोस्तो दोस्तो आजंबात करने वाले हैं खीरे का पानी पीने से होने वाले फाइदू के बारे में बताएंगे दूस्तों गर्मी में खीरे का सिवन लाबकारी होता है गर्मियों में सरीर में पानी की कमी को दूर करने के लिए आपको अधिक पानी पीना चाहिए खीरे में लगबग चान में पतिसत पानी होता है हर साल भारत में गर्मी की दुनों में तापमान अपना रिकोर्ड तोड़ता जा रहा है एक तरब बढ़ती गर्मी तो दूसरी तरब पानी की कमी इन दोनों समस्य की वज़े से गर्मी की दुनों में हमें बेहत परेसानी का सामना करना पड़ता है ग्रीम सिर्टों में खीरे का सेवन कई बिमारियों में लाब दायक माना जाता है इसमें परचूर मात्रा में पानी है जिसकी गर्मी में सरीर को सबसे ज़्यादा जरूरत होती है आहर विशे सग्य कहते हैं कि ग्रिम सिरितु में सरीर को सक्रिय रखने और इम्मिनिटी सिस्टम को दुरूस रखने के लिए खीरे का पानी पीना चाहिए खीरे का पानी कैसे बनाते हैं और इसके क्या फाइदे हैं दूस्तों आईए जानते हैं खीरे का पानी बनाने के तरीके के बारे में जानते हैं खीरे का पानी बनाना बेहद आसान है खीरे को अच्छे से पानी से साप कर इसके कुछ तुकडे पानी का बरतन या बोतल में डाल दें और दिन भर इसे ही पीएं तो सरीर में ठंडक बनी रहेगी आप खीरे का पानी बनाने के लिए फ्रूट, इन्फ्यूजर, वाटर, बोटल का उप्योग भी कर सकते हैं यहें बेहत सस्ती हैं और आसानी से इस्तमाल की जा सकती हैं दोस्तो आईए जानते हैं खीरे का पानी पीने से होने वाले फायदों के बारे में नमबर एक विटामीन दोस्तो पानी से विटामीन नहीं मिलते हैं पर खीरे के पानी में विटामीन है और C के साथ आवस्चक मिनरल्स होते हैं जो बोड़ी में परती रोधक चमता में बढ़ोतरी करते हैं नमबर दो, बलड प्रेशर, दोस्तो खीरे में पोटेशम परचूर मात्रा में होता है, जो बलड प्रेशर को कंट्रोल करने में सहता करता है नमबर तीन, नमी, दोस्तो खीरे का पानी पिने से सरीर में नमी बनी रहती है, सरीर का तापमान सही रहता है दोस्तो यह पानी पिने से विसाक्त पधार्थ असानी से सरीर से बाहर निकल जाते हैं सरीर को डेटोक्सीफाई करने का यह एक सरलुपाई है दोस्तो खीरे का पानी पिने से आपको तरोताजा महसूस होता है अक्सर गर्मी में लोग जल्दी ठक जाते हैं और अपना काम ठीक से नहीं कर पाते हैं पर अगर आप खीरे का पानी पीते हैं तो अधिक एनरजीटिक महसूस करेंगे और फ्रेस रहेंगे नमबर 6, कैंसर दोस्तो खीरे के पानी में विटामिन, मिनरल आहुर, पोसक ततू हैं जो कैंसर का खतरा घटाते हैं इस पानी में फ्री रेडिकल से लड़ने वाले एंटियोक्सिडेंट से विससाक्त पदार्तों को आसानी से बाहर निकाल देते हैं इससे भी कैंसर का जोखिम कम होता है नमबर साथ ताउचा खीरे का पानी पिने से ताउचा नम रहती है और चमकने लगती है खीरे में सीली का ततु है जो ताउचा के लिए गुणकारी है नमबर आट मोटापा दोस्तों खीरे में कैलोरीज कम होती है और पोसक तत्तु अधिक इसमें परचूर मातरा में पानी है जिससे पेट भर जाता है और अधिक कैलोरी वाले पदार के सेवन से बचाता है इस वज़े से भोजन के समय इसके सेवन से मोटा पेका खत्रा कम हो जाता है और वेट लोस करने में मदद मिलती है नमबर नो पाचन दोस्तो इसके पानी के सेवन से पाचन सम्मंदी समस्य भी दूर होती है और पेट साफ रहता है नमबर दस गैस कई सोदों में साबित हो चुका है कि फाइबर युक्त खीरा वायू विकारों में भी लाबदाक है इसे खाने से या इसके पानी पीने से एसिडिटी और गेज की समस्य से रहत मिलती हैं खीरे का पानी पीने के फाइदों को देखते हुए कई डाटीशन गर्मियों में से पीने की सला देते हैं यह पूरी तरह से हरबल होने की वज़े से इसका कोई दूस परिणाम नहीं हैं गर्मी के दुनों में नुकसान दे, कोल्ड ड्रिंग्स या सोड़ा पीने की जगे आप इसे अधिकु प्यूगी और कम खर्चीले खीरे का पानी पीने के ओप्सन को चुन सकते हैं